जे स्री क्रिष्णा आई ये सुनते हैं भानुशप्तिमी ब्रतकथा, पूजन बिधी एवं महत्वाद। हिंदु मान्यताओं की अंसार रत्षप्तिमी को शुर्य जन्ती के रूप में मनाया जाता है और इस दिन के लिए बिसीस पूजा बिधी अपनाई जाती है। कहते हैं कि इस दिन अशना और दान करने से ब्यक्ति की सारी मनुकामनाएं पूरी होती हैं। सास्त्रों में सुर्य को ग्रहों का राजा माना जाता है। शुर्य सप्तमी वाले दिन शुर्य देव को खुश करने के लिए आदित्य हिर्दे इस्तोत्र का पाठ करना चाहिए और साथ ही ब्यक्ति को ब्रत भी करना चाहिए इस दिन इनकी अराणा करने से ब्यक्ति की असमरण सक्ती बढ़ती है और ऐसी मान्यता भी है कि इस ब्रत के प्रभाव से इस्त्रियों को शुपुत्र की प्राथी होती है पूजा पाठ के साथ साथ ब्यक्ति को दान भी जरूर करना चाहिए आईए जानते हैं इस ब्रत कथा के बारे में पहराडी कथा के अंसार पांडव में सबसे जेश्ट इवधिश्ठे ने भगवान स्री कृष्ण से पूछा कि कलियुग में इस्त्रियों को किस ब्रत और पूजा से शुपुत्र की प्राथी होगी इस पर भगवान कृष्ण ने एक कथा कही कि प्राचिनकार में इंदो मती नाम की एक वैश्या थी एक बार उसने रिसी बसिश्ट से जाकर पूछा कि मुनीरा मैंने आज तक कोई धार में कार्य नहीं किया है लेकि मुझे मृत्यू के पष्चार मुझ की इच्छा है तो वो मुझे किस प्रकार से प्राप्थ होगा इंदो मती की बात सुनकर वशिष्ट जी ने उत्तर दिया कि महलाओं को मुक्ती, शवभाग्य और सवंदर्य देने वाली अचला सप्तमी से वढ़कर कुछ भी नहीं है इस देन पूजा और ब्रत करने वाली इस्त्री को मन चाहा फल मिलता है इसलिए तुम इस ब्रत का बिधी पुरुवक पालन करो इससे तुम्हारा कल्यार होगा बशिश्दी के कहने पर इंदुमती ने इस ब्रत का पालन किया और जब उसकी मिरिद्दू हुई तो उसे स्वर्ग की प्राप्ती हुई वहाँ जाने के बार वो सभी अफसराओं की नायका बन गई इसी मान्यता की आधार पर इस ब्रत का विशीस महत्व माना जाता है इस दिन प्रसाद की रूप में खीर बनाई जाती है और भगवान को भोग लगाई जाती है जैसा की सभी जानते हैं कि फालगुन का महीना चल रहा है और फालगुन महीने में शुर्य की अरादना का बहुत महत्व होता है ऐसे में रभीवार के दिन पढ़ने वाली सप्तिमी तिथी को भानु सप्तिमी के नाम से जाना जाता है सास्तों में इस तिथी को बेहद ही शुमाना गया है बता दें कि इस बार भानु सप्तिमी 26 फरवरी को मनाई जा रही है इस दिन भगवान सुर्य देव का ब्रग और उपाशना करने से 20 फल की प्राप्ति होती है आई ये जानते हैं इसके महत्व और पूजा बिधी के बारे में भानु सप्तिमी का हिंदू धर में बहुत महत्तो माना गया है ऐसा माना जाता है कि भानु सप्तिमी की पूर्वशंध्या पर शुर्य देवता ने साथ घोडों के रत पर अपनी पहली उपस्थिती दर्ज की थी भानु सप्तिमी पर शुर्य को जल चड़ाने से बुद्धी का विखास होता है और मानसिक सांती मिलती है वह ब्यक्ति कभी भी अंधा दरिद्र दुखी नहीं रहता शुर्य की पूजा करने से मनुष्य के सब रोग दूर हो जाते हैं भानु सप्तिमी के दिन दान करने से पुंड्य वढ़ता है और मा लच्मी भी प्रिशन होती है बता दे की पूर स्रद्धा और विश्वाश के साथ यह ब्रत करने से पिता और पुत्र में प्रेम बना रहता है इस दिन सामर्थ्य के अंसार गरीबों और ब्रामनों को दहन देना चाहिए सबसे पहले शुबख ब्रह्म हुर्त में अश्नान कर ब्रती साफ सुत्रे कपड़े पहने इसके बाद सुर्य को जल चढ़ाने के लिए एक तामबे के लोटे में जल लेकर उसमें लाल चंदन या कुमकुम लाल फूल चावल और गिहुं के दाने डालकर शुर्य को अर्ग दे साथ ही इस दोरान शुर्य मंत्रों का जाब करें जल चढ़ाने के बाद शुर्य की सुब्किलों का श्वागत करने के लिए अपने घर के सामने सुन्दर और रंगीन रंगोली बनाएं फिर इसके बाद पुर्वया उत्तर दिशा की और मुख करके पूजास्थल पर बैठ जाएं सुर्य देव के सामने गाय के घी का दीपक वककपूर जलाएं सुर्य के सामने बैठ कर भिना नमक का ब्रत करने का संकल्प लें संभव हो तो पूरे दिन तांबे के बरतन का पानी पिएं, पूरे दिन ब्रत रखें और फलाहार में नमक न खाएं उसके बाद सुर्य देव की चंदन, अचछत, लाल फूल, धूपाद से स्रद्धा पुर्वक वह विधी के अंसार पूजा करने चाहिए इस दिन गाहित्री मंत्र और आदित्य इस्तोत्र का पाढ़ करना सबसी उचित होता है पाढ़ करने के बाद खीर्थ को शुर्य देवता के भोग के रूप में उन्हीं अर्पित करें और फिर इस प्रशाद को सभी को बाढ़ दे पूजा करने के बाद शुर्य देव की दीपक और धोप दीप से आर्थी करके पूजा को शमाप्त करें फिर बाद में गाय को चारा खिलाएं और अन्य पसु पच्छियों को भी खाने की कोई वस्तु खिलाएं अपनी इच्छांसा जरूरत मंदों को दान करें इस विधी से शुर्य देव की पूजा करने से सभी पाप नश्ट होते हैं और जीवन में कभी भी अंध्यकार नहीं रहता है